आज खाना तुम बनाओगी जिसने पानी का गिलास उठा कर कभी नहीं पिया था उसे मेरी माने हुकुम दे दिया वह उठी जैसे तैसे करके तीन चार घंटे लगाए और खाना बनाया मगर नमक मिरच उस टेश्ट के हिसाब से नहीं थे जिसे परफेक्ट कहा जाता है इसलिए घर के किसी भी व्यक्ति ने खाना नहीं खाया और उपर से ताने मारने लगे कि मा के घर से यही सीख कर आई हो मैं आठ घंटे की जूटी के बाद घर आया अभी बैग भी नहीं रखा था कि मा कहने लगी कि हम तो सुबह से भूके बैठे हैं कुछ बाजार से लादो खाने के लिए मैंने एक नजर अपनी डरी सहमी पत्नी पर डाली और मार्किट चला गया खाना लेकर आया तो सब खाने पर तूट पड़े मैं अपनी पत्नी का हाथ पकड़ कर उसे रसोई घर में ले आया क्या पकाया है आज वह अपने आसों को आखों में रोकते हुए मुश्कुराने लगी बाखी सब की तरह तुम भी बाहर का खाना नहीं खाओगे नहीं मुझे तो अपनी बेडर वाइफ के हाथ का बना हुआ खाना ही खाना है उसने रसोई घर में ही मेरे लिए खाना लगा दिया जब मैंने चखा तो इतना वुई पूरा नहीं था कि खाना खाया ना जा सके मगर उसने इतना समय भी नहीं दिया गया कि वह अपनी गलती को ठीक कर ले दोस मेरी पत्नी का नहीं था कि वह मास्टर कर रही थी और उसकी साधी हो गई पढ़ाई के चक्कर में उसे घर का कामकाज करने का समय ही नहीं मिला और दोस मेरी मा का भी नहीं था जिसने हाउस वाइब बनकर सारी जिंदगी अपने बच्चों और पत्ति के लिए अच्छा खानया बनाया तो वह कैसे अपने बहु के हाथ का बना कम जाय के वाला खाना खाती मैंने उस दिन अपनी माँ की बात भी मान ली और पत्नी के हाथ का बना खाना भी खा लिया मेरे एक काम ने मुझे मेरे जीवन साती की नजरों में हमेशा के लिए विश्वस्निये बना दिया उस समय मैंने उसका साथ दिया और आज मेरी पत्नी हर तरह के पकवान बनाना सीख गई है या यूं कहो कि एक्सपर्ट हो गई है अगर उस दिन मार्किट से खाना ना लेकर आता तो मा नाराज हो जाती और अगर मैं मा की बात सुनकर पत्नी को सबकी सामने डाट लगाता तो सायद उसकी नजरों में गिर जाता और सायद भे मेरा आदर सम्मान करना छोड़ देती दिस्तों में बैलेंस बना कर रखना बहुत जरूरी होता है नई नवेली बहु को इतना समय जरूर दे की वह थोड़ा अरजश्ट कर सके पहले पहले अगर उससे कोई गलती हो जाये तो उसे नजर अंदाज कर दे और उसे अपने गलती सुधारने का मोकत जरूर दे और उसे ये बताय की आप उसके साथ है ना कि उसे ताना मार कर ये बताय की वह बाजार से आई है और ससुराल वाले उसके लिए पराई हैं क्योंकि एक ओरत जब साधी करके अपने पती के साथ अपने ससुराल आती है तो वह उसका अपना घर बन जाता है तो उस समय उसे अरजश्ट होने में अपने पती और सास के साथ की जरूरत होती है हाँ अंत में लड़कियों के लिए ये जरूर कहूंगी कि वे थोड़ा बहुत क्यों ना हो साथ इसे फैले घर का काम जरूर सिखे आपको ये खानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं